नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रिया सिंह सोमवंशी। ग्राउंड रिपोर्ट में सबसे पहले बात होगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कश्मीर दौरे की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज कश्मीर दौरे पर थे। यहां उन्होंने करीब 5000 करोड़ की परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। उनकी रैली में भारी भीड़ जुटी, लोगों में जोश दिखा। लेकिन मोदी की इस रैली में जो खास बात थी वो ये थी कि आउटरीच टू पीपुल की उनकी कोशिश और मोदी को इसमें काफी हद तक कामयाबी मिली। अब तक अगर कोई प्रधानमंत्री कश्मीर आते थे तो वो पाकिस्तान और आतंकवाद की ही बात जरूर करते थे, लेकिन आज मोदी ने सिर्फ और सिर्फ विकास की बातें की। आर्टिकल 370 खत्म किए जाने के बाद कश्मीर की फिजा में जो बदलाव आए हैं उनका जिक्र यहां पर प्रधानमंत्री ने किया। डेवलपमेंट को लेकर देश की मुख्य धारा से जोड़ने के लिए कश्मीर के लोगों की इंस्पिरेशन पर बात की। मोदी ने अपनी भी बात की, कश्मीर के विकास से शुरू की और खत्म भी कश्मीर के विकास पर ही यहां पर मोदी ने बात की। मोदी ने कहा कि जो लोग आर्टिकल 370 को लेकर कश्मीरियों को भड़काने की कोशिश किया करते थे, उन्हें अब नए कश्मीर को देखने यहां जरूर आना चाहिए। कश्मीर अब बदल गया है।
बंदिशों से ये आजादी आर्टिकल 370 हटने के बाद आई है। दशकों तक सियासी फायदे के लिए कांग्रेस और उसके साथियों ने 370 के नाम पर जम्मू कश्मीर के लोगों को गुमराह किया, देश को गुमराह किया। 370 से फायदा जम्मू कश्मीर को था या कुछ राजनीतिक परिवार वही इसका लाभ उठा रहे थे। जम्मू कश्मीर की अवाम ये सच्चाई जान चुकी है कि उनको गुमराह किया गया था। कुछ परिवारों के फायदे के लिए जम्मू कश्मीर को जंजीरों में जकड़ दिया गया था। आज 370 नहीं है, इसलिए जम्मू कश्मीर के युवाओं की प्रतिभा का पूरा सम्मान हो रहा है, उन्हें नए अवसर मिल रहे हैं। आज यहां सबके लिए समान अधिकार भी है, समान अवसर भी है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर वर्ग, हर समुदाय और हर आयु वर्ग के लोगों के साथ खुद को कैसे कनेक्ट करते हैं, उसकी भी एक झलक आज श्रीनगर में दिखाई दी। मोदी ने आज रैली के बाद नाजिम नाम के एक युवक के साथ सेल्फी ली। दरअसल प्रधानमंत्री मोदी जब सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों से बात कर रहे थे, उसी दौरान नाजिम ने उनके साथ सेल्फी लेने की अपनी ख्वाहिश जाहिर की और मोदी ने उनकी ये इच्छा भी पूरी कर दी। पुलवामा के रहने वाले नाजिम मधुमक्खी पालन करते हैं। प्रधानमंत्री के साथ बातचीत में नाजिम ने ये जानकारी दी कि आज कश्मीरी शहद की कीमत एक हजार रुपए किलो तक पहुंच गई है। नाजिम ने मधुमक्खी पालन की शुरुआत केवल दो बॉक्स के साथ की थी और आज उनके पास करीब 200 बॉक्सेस हैं।
आज के कार्यक्रम में पीएम मोदी ने पाकिस्तान से आए शरणार्थियों और वाल्मीकि समाज के लोगों से भी बात की। मोदी ने कहा कि इन लोगों को वोट देने का अधिकार मिलने में भी 70 साल लग गए, लेकिन सरकार ने अब उन्हें एससी कैटेगरी में शामिल किया है। इससे उन्हें नौकरी और सियासत दोनों ही जगह फायदा दिया जाएगा। पहाड़ियों को आदिवासी का दर्जा मिला है। परिवारवादी पार्टियों ने इन समुदायों के लोगों को इनके हक से वंचित रखा था, लेकिन अब ये बदल गया है।
पाकिस्तान से आए शरणार्थी, हमारे वाल्मीकि समुदाय के भाई बहन, हमारे सफाई कर्मचारी भाई बहन, इनको वोट देने का अधिकार सत्तर साल तक नहीं मिला, वो अब मिला है। वाल्मीकि समुदाय को एससी कैटेगरी का लाभ मिलने की वर्षों पुरानी मांग पूरी हुई है। अनुसूचित जनजातियों के लिए विधानसभा में सीटें आरक्षित हुई है। पद्दारी जनजाति, पहाड़ी जातीय समूह, गड्ढा ब्राह्मण और कोली समुदाय को अनुसूचित जनजाति में शामिल किया गया है। हमारी सरकार में पंचायत, नगरपालिका और निगम, नगर निगम में अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिया गया। परिवारवादी पार्टियों ने जम्मू कश्मीर के लोगों को दशकों तक इन अधिकारों से वंचित रखा। आज हर वर्ग को उनके अधिकार लौटाए जा रहे हैं।
और उसके बाद पीएम मोदी ने वंशवादी राजनीति पर भी अटैक किया। ये सब जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में सत्ता दो ही परिवारों के हाथ में रही, अब्दुल्ला परिवार और सईद परिवार। मोदी ने कहा कि आजादी के बाद जिस एक राज्य ने परिवारवाद का सबसे खराब रूप देखा वो था जम्मू कश्मीर। एक दो परिवारों तक ही सत्ता सिमट गई और यही परिवारवादी लोग आज उनके परिवार को लेकर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन उनके लिए पूरा देश परिवार है और 140 करोड़ के अपने इस परिवार के विकास के लिए वो दिन रात काम करते रहेंगे।
मैंने जम्मू कश्मीर को भी हमेशा अपना परिवार माना है। परिवार के लोग दिल में रहते हैं, मन में रहते हैं, इसलिए कश्मीरियों के दिल में भी यही है कि मैं हूं Modi Ka Pariwar, मैं हूं Modi Ka Pariwar. मोदी अपने परिवार को विश्वास देकर जा रहा है कि जम्मू कश्मीर के विकास का यह अभियान किसी कीमत पर नहीं रुकेगा। अगले पांच वर्षों में जम्मू कश्मीर और तेजी से विकास करेगा।
मोदी ने यह भी कहा कि जम्मू कश्मीर की सक्सेस स्टोरी पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल बनेगी। मोदी ने कहा कि वो मन की बात के अपने हर कार्यक्रम में कश्मीर का जिक्र जरूर करते हैं। जम्मू कश्मीर की झीलों में उन्हें कमल खिले हुए दिखते हैं और ये भी संयोग है कि बीजेपी का चुनाव चिन्ह भी कमल है।
जम्मू कश्मीर की सक्सेस स्टोरी पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा आकर्षण का केंद्र बनेगा और आपने जरूर देखा होगा, रेडियो पर सुना होगा, मैं अपने मन की बात कार्यक्रम में जम्मू कश्मीर की उपलब्धियों के बारे में हर बार मौका ले लेता हूं कुछ न कुछ कहने का। यहां साफ सफाई के अभियान, यहां का हस्तशिल्प, यहां की कारीगरी, इन पर मैं मन की बात में लगातार बात करता हूं। एक बार मैंने नदरू के बारे में, कमल ककड़ी के बारे में मन की बात में बहुत विस्तार से बताया था। यहां की झीलों में जगह जगह कमल देखने को मिलते हैं। 50 साल पहले बने जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन के लोगों में भी कमल है। ये सुखद संयोग है या कुदरत का कोई इशारा कि बीजेपी का चिन्ह भी कमल है और कमल के साथ तो जम्मू कश्मीर का गहरा नाता है।
प्रधानमंत्री मोदी ने कश्मीर आने वाले पर्यटकों को भी एक सलाह दी। मोदी ने कहा कि जब आप कहीं घूमने जाते हैं तो टोटल ट्रेवल बजट के 5 से 10 परसेंट की खरीदारी लोकल सामान की भी होनी चाहिए, जिससे स्थानीय लोगों को रोजगार मिले और इनका रोजगार बढ़े भी। मोदी ने कहा कि उन्होंने मेन मेड इन इंडिया मुहिम शुरू की और इसीलिए की कि लोग विदेश जाने के बजाय भारत के ही अलग-अलग हिस्सों में डेस्टिनेशन वेडिंग करें। इससे स्थानीय लोगों का रोजगार भी बढ़ेगा और भारत को मजबूती मिलेगी।
मेरा दूसरा मिशन है वेड इन इंडिया, शादी हिंदुस्तान में करो। हिंदुस्तान के बाहर जो शादी करने के लिए अनाप शनाप रुपये डॉलर खर्च करके लोग आते हैं, जी नहीं, वेड इन इंडिया। अब कश्मीर और जम्मू के लोग, हमारे श्रीनगर के लोग, अब हमें वेड इन इंडिया के लिए लोगों को शादी के लिए यहां आने का मन कर जाए और यहां के पर बुकिंग करे, यहां 3 दिन 4 दिन बारात लेकर के आए, धूमधाम से खर्चा करे, यहां के लोगों को रोजी रोटी मिलेगी। उस अभियान को भी मैं बल दे रहा हूं। और साथियों, जब इरादे नेक हो, संकल्प को सिद्ध करने का जज्बा हो, तो फिर नतीजे भी मिलते हैं।
तो मेड इन इंडिया प्रधानमंत्री मोदी ने इसका जिक्र किया और इसके बाद मोदी ने बताया कि वो जम्मू कश्मीर को इतनी अहमियत क्यों देते हैं। मोदी ने कहा कि जम्मू कश्मीर इस देश का मस्तक है और जब देश का सिर ऊंचा होगा तो पूरा भारत विकसित होगा और यही वजह है कि उन्होंने आर्टिकल 370 खत्म किया। अब जो योजनाएं देश के लिए बनती हैं वो जम्मू कश्मीर में भी लागू हो पा रही हैं।
केवल एक क्षेत्र नहीं है, ये जम्मू कश्मीर भारत का मस्तक है और ऊंचा उठा मस्तक ही विकास और सम्मान का प्रतीक होता है। इसलिए विकसित जम्मू कश्मीर विकसित भारत की प्राथमिकता है। साथियों, एक जमाना था जब देश में जो कानून लागू होते थे वो जम्मू कश्मीर में नहीं लागू हो पाते थे। एक जमाना था जब गरीब कल्याण की योजनाएं पूरे देश में लागू होती थी, लेकिन जम्मू कश्मीर के मेरे भाई बहन उनका लाभ उनको नहीं मिलता था। और अब देखिए वक्त ने कैसे करवट बदली है। आज यहां श्रीनगर से आपके साथ ही पूरे भारत के लिए भी योजनाओं का आरंभ हुआ है। आज श्रीनगर जम्मू कश्मीर ही नहीं, पूरे देश के लिए पर्यटन की नई पहल कर रहा है।
पीएम मोदी ने कहा कि कश्मीर से उनका दिल का रिश्ता है। 2014 में जब वो प्रधानमंत्री बने थे वो तभी से कश्मीर के लोगों का दिल जीतने की कोशिश कर रहे हैं और अब ये लग रहा है कि कश्मीरियों का दिल जीतने की उनकी कोशिश सही दिशा में जा रही है। मोदी ने यह भी कहा कि वो कश्मीरियों का दिल जीत कर रहेंगे क्योंकि ये मोदी की गारंटी है।
मोदी प्यार के इस कर्ज को चुकाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा। और मैं 2014 के बाद जब भी आया मैंने यही कहा, मैं ये मेहनत आपका दिल जीतने के लिए कर रहा हूं और मैं दिनों दिन देख रहा हूं कि मैं आपका दिल जीतने की दिशा में सही दिशा में जा रहा हूं। आपका दिल मैं जीत पाया हूं और ज्यादा जीतने की कोशिश मेरी जारी रहेगी। और ये मोदी की गारंटी है, मोदी सूझ गारंटी। और आप जानते हैं मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी।
pm modi जो बातें कह रहे थे वो लोगों के दिल तक डायरेक्ट पहुंची। रैली में आए लोगों ने कहा कि पहले के कश्मीर और अब के कश्मीर में अंतर साफ नजर आता है। पत्थरबाजी बंद हो गई, आतंकवाद कम हुआ और अब कश्मीर का विकास हो रहा है। लोग अपने कामकाज में जुटे हैं। आतंकवाद पहले दिनों को, जो आतंकवाद वाले पहले दिन थे वो कोई भी याद नहीं करना चाहता है।
2012 में आपने लाल चौक देखा होगा कैसा था, तब इधर के चीफ मिनिस्टर कौन लोग थे उनसे यह पूछो। 12 के बाद जब से भारतीय जनता पार्टी सरकार बनी 2014 के बाद यहाँ पे अमन हो गया। हर एक बंदा, पहले हम हिंदुस्तान का झंडा नहीं उठा पा रहे थे, अब तो यहाँ पे कमल भी खिल गया।
से हमारा नरेंद्र मोदी जी वजीर आजम आए हैं, उन सब लोगों की जो सोच है वो चेंज हो गई। आज कोई पत्थरबाज नहीं, आज कोई कश्मीर में मिलिटेंट नहीं बढ़ता, आज सब जवान तरक्की के पीछे हैं। हम चाहते हैं कि जो हमारा वजीर आजम हिंद है नरेंद्र मोदी जी, इसकी सरकार बार बार हिंदुस्तान में आए।
अब कहीं गोली नहीं चलती है, कहीं पथराव नहीं होता है, कहीं टेररिज्म का नाम ही नहीं है। अब तो विकास ही विकास है, खुशहाली ही खुशहाली है।
कश्मीर में 370 हटने के बाद उसके बाद पत्थरबाजी नहीं हो रही है, कोई हड़ताल नहीं हो रही है, शांति से लोग जी रहे हैं और शांति से काम कर रहे हैं और अच्छा खासा बिल्कुल बहुत अच्छा माहौल है।
लोकल लेवल पे लोग क्या कहते हैं?
लोकल लेवल पे तो लोग आप खुद आप खुद देख सकते हैं, ये देख लें आसपास थोड़ा कैमरा घुमा के देख लें कि लोगों का अगर लोकल लेवल पे लोगों का आज की बार 400 पार।
कश्मीर की महिलाओं ने भी ये कहा कि पहले जो लोग सत्ता में थे वो अपने परिवार और रिश्तेदारों का ही भला करा करते थे, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी सबका साथ सबके विकास की ना सिर्फ बात करते हैं बल्कि इसे अमली जामा भी पहनाते हैं।
क्या पहले ऐसा था कि कश्मीर में कुछ परिवार नहीं पूरी सत्ता को केंद्रित कर रखा था, वो एक समस्या की बड़ी जड़ थी?
डेफिनेटली, डेफिनेटली जब पॉलिटिकल और घर आ, अपने मुफाद के लिए सरकार चलाई जाए, जम्मू कश्मीर को चलाया जाता था तो अपना घर अपना रिलेटिव पहले दिखाई देता था। यहाँ तो जनता के बगैर कोई दिखाई नहीं देता है। जम्मू कश्मीर पे भी वैसा ही फोकस है।
आज प्रधानमंत्री मोदी ने श्रीनगर में अपनी सभा के बाद नाजिम से मुलाकात की। नाजिम ने क्या कहा इस मुलाकात पर सुनिए।
प्राइम मिनिस्टर ने मुझे सुझाव दिए कि मतलब उसने बोला कि स्टार्टिंग कैसी की, कैसे स्टार्ट किया और कैसा आपका कैसे आगे बढ़े, तो मैंने उसको सारी सारा कुछ बताया और उसमें से उसने कुछ क्वेश्चंस किए जो भी वीडियो इंटरनेट पे होगा, तो उसमें उसने कुछ क्वेश्चंस भी किए मुझे और कुछ क्वेश्चंस का मैंने आंसर भी दिया और लास्ट में उसको मैंने एक सेल्फी रिक्वेस्ट किया और वो भी उसने फुलफिल किया। वो मुझे बहुत ही जॉयफुल मोमेंट था कि अपने ऑनरेबल पीएम सर के साथ मैंने सेल्फी हुई। That was beautiful.